अब रूप करते हैं हमारे अगले सेबिंड का पावर प्ले जिसमें कि हम आपको बताएंगे कि आखरी एक घंटे में कबाएं के मौके कहां पर नजर आ रहे हैं विशाली आप से जाना चाहेंगे आपने शो की शुरुवात में दो स्टॉक्स सजेस्ट कि उसके बाद भी काफ कर रहा है और वॉल्यूम के साथ भी है सो 61.50 के साथ चोटा स्ट्रेट रहेगा 65 के टागेट के लिए और और भी जो पोजिशनल रखना चाहेंगा वो 68-69 का टागेट के लिए बेट कर सकते हैं और दूसरा मैं B.E.M.L. का स्टॉक रेकमेंड करूंगी मैंने इंपक्त है और मैं अभी भी बुलिश हूँ तो आई थिंक 1900 के सपोर्ट के साथ ये स्टॉक खरीदा जाए और लोगे ये टागेट ऑफ 2150 तो 2200 ओके तो B.E.M.L. और पंजाब नाशनल बैंक ये दो काउंटर्स जो हैं वैशाली को फिलहाल पसंद आ रहे हैं पर रोचित अब आप जब उसने अपने का एक्सपोनेंशल मोईंग आवरेज को ब्रेक किया था उसकी बाद काफी अच्छे वॉल्यूम्स के साथ में प्राइज अपनों में दोजार पचास तक के अल्मोस लेवल्स टेस्ट हुए लास्ट एक अफते में हायर लेवल से प्राइज करेक्शन आया तो यहां पर इस्क्रिवार इश्यो काफी फेवरेबल है फिर से कॉंट्राट रेट्स लेने के लिए तो कर लिए 1900 के आसपास है यहां पर खरीदारी करें स्टॉप में 1860 के नीचे का स्टॉप लॉस रखे और यह फिर से आप आनो 1980 तक के टागेट से स्टॉप में एक्सप नजर आ रहा है सिमेंट शेरों पर यहां नजर रखिये इसके लाओ आज हम देख रहे हैं कि काफी अच्छी बाइंग है यहां पर क्रॉंट इंड्रीव्स में शांदार तीजी देखने को मिल रहे है वीगार्ड इंडस्ट्रीज आज ऊपर है यह कुछ इसे स्टॉप है कि काफी अच्छी तीजी देखने को मिल रहे है वैशाली इस पेस में कोई स्टॉक है जो आपको अच्छा लग रहा है कि अच्छा लग रहा है कि क्रॉंट इंड्रीव्स टेक्निकली इस वेरी वेल प्लेस्ट बट्रॉम्ट इंड्रीव्स का यही है ड़िए एस एक रनाप ज जाती है तो नाव हमें देखना है कि फिल्हाल 295 के उपर यह सस्टेन करना चाहिए तो हम उमीद रख सकते हैं यह 305 के टागेट के लिए तो क्रॉंट इंड्रीव कंज्यूमर अच्छा लग रहा है पर रुचित आज चुनिंदा ऑटो काउंटर भी बस कर रहे हैं देखें गौरांग शाजी की रेडार पे लंबी अबदी के लिए M&M जरूर था पर आज बजाज ऑटो करीब कई दिनों बाद मैं देख रहे हूं यह काउंटर में लगबक 1% की तेजी है और पिछले दो दिन के जो इसके हाइस थे उनको तोड़ता वा नजर आया है तो कैसे देख कर रहा है तो यहां से एक बाउस पर पूल बैक मूँ एक्सपेक की जा सकती है 4747 20 लेकिन एक इमेंड़ रिजिस्टेंस रहेगा पूल बैक मूँस पर वह रेंज क्रॉस करना काफी इंपोर्टन यह स्टॉक में को सिग्निपिकेंट केजी और आगे कंटीनू होने के लिए एक एसा स्टॉक रहेगा विदिन दा ओटो स्पेस जहां पर हम काफी अच्छा मोमेंट अब बिछले दो ट्रेडिंग सेशन से देख रहे हैं एक कंसोलेशन का ब्रेकाउट आकि अप्ट्रेंड का रिजंप्शन होया तो यह भी एक हैसा स्टॉक है जहां पर हमें लग रहा झाल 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 झाल